सर सर बोल दीजिए सर कैमरा पे। कैमरा पे हाँ।
आप जहाँ तक लोकसभा जहाँ तक लोकसभा चुनाव का सवाल है, आप सबको मालूम है कि जनता हम लोगों से, यानी भारतीय जनता पार्टी से बहुत आगे है और इसलिए परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी पूरे विश्वास से उन्होंने घोषणा कर दी है कि क्योंकि हम लोगों ने देश को 370 370 को हटवाया है, इसलिए अब जनता हम लोगों को 370 सीट से ज़्यादा देने वाली है और अब की बार 400 पार सीट एनडीए के होने वाले हैं।
हाँ। सर कांग्रेस कह रही है कि राहुल गांधी की न्याय यात्रा कुछ बदलाव लाएगी इस बार।
कांग्रेस जो है वो अपने सपने देखते रहे, पूरा उनका हम लोग स्वागत करते हैं, अपने सपने देखें, लेकिन जैसे आपको मालूम है और हमने पहले भी कई बार कहा है कि जनता बहुत आगे है, जनता ने मन बना लिया है, भारतीय जनता पार्टी को 370 से ज़्यादा सीटें मिलेंगी और हम लोग 400 पार करेंगे।
सर तो इस बार लोकसभा चुनाव में जो एयरपोर्ट का वादा किया है वो मतलब रहेगा कि
एयरपोर्ट का वादा क्या, एयरपोर्ट की हकीकत है, लेकिन राज्य सरकार जो है वो बिल्कुल अयोग्य है, निकम्मी है, भ्रष्ट है, तो उनको विकास से कोई मतलब नहीं है। अगर कोई भी ठीक राज्य सरकार होती तो आप हज़ारीबाग के एयरपोर्ट को तो भूल जाइए, आप जमशेदपुर की एयरपोर्ट को अगर आप आज के समय देख रहे होते, लेकिन ये सरकार इतनी अयोग्य है, इतना विकास के विरोधी हैं कि पूरे झारखंड में जहां हम लोगों ने कई जगह एयरपोर्टों को हम लोगों ने आ, उनका स्वीकृति दिलवा दिया था, सब जगह एयरपोर्ट का काम ठप है। हज़ारीबाग में सिर्फ और सिर्फ 250 करोड़ की ज़रूरत थी, भूमि अधिग्रहण हो जाता तो हम लोगों को एयरपोर्ट मिल जाता। पर चलिए छोड़िए, वंदे भारत हम लोग ले आए हैं, इंटरसिटी हम लोग ले आए हैं, आने जाने की बहुत हम लोग सुविधा दे दिए हैं और आगे जब हमारी डबल इंजन की सरकार होगी तो एयरपोर्ट का भी हम लोग पूरा प्रावधान दिलवाएंगे।
और रेलवे का भी पाइपलाइन में है कि आगे कोलकाता और दिल्ली के लिए?
<coughs> बिल्कुल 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 हम लोग तो लंबी दूरी वाली ट्रेन लाने के लिए पूरा हम लोग प्रयास कर रहे हैं, राजधानी का प्रयास कर रहे हैं, वो सब आ, की चेष्टा है, ज़रूर होगा।
क्योंकि रे, रेलवे काफ़ी सक्षम हो गया है यहाँ।
और अगर आज आपको राजधानी या दिल्ली के लिए कोई भी ट्रेन लेनी है तो उसके लिए भी हम लोगों ने बहुत बढ़िया प्रावधान कर लिया है। आप एनएच पे बैठें, यहाँ से हज़ारीबाग से कोडरमा एक घंटे में आप पहुँच जाइएगा और एक घंटे में वहाँ से आपको छः सात ट्रेनें जो हैं दिल्ली के लिए मिल जाएंगी। आप अगर रांची में हैं और रांची में आपको राजधानी लेनी है तो रांची में आपको एक घंटा से ज़्यादा लगेगा रेलवे स्टेशन पहुँचने में। आप हज़ारीबाग से कोडरमा एक घंटे में पहुँच जाइएगा और एक से एक ट्रेन आपको मिल जाएंगी।
अच्छा अभी अभी की सरकार के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? चंपई सोरेन आ चुके हैं और जो पिछली सरकार है वो पूरी तरह से गिर चुकी है। क्या उम्मीदें हैं इनसे?
देखिए, इस सरकार इस सरकार के बारे में कोई भी टिप्पणी देना अनुकूल नहीं है, क्योंकि सरकार है ही नहीं। ये तो सिर्फ एक महाठगबंधन है जिसमें ये लोग सरकार के रूप में सिर्फ लूटने के लिए लगे हुए हैं, भ्रष्टाचार में लगे हुए हैं। जनता को जो विकास देना है, जनता को जो शासन देना है, जनता को जो अच्छी विधि व्यवस्था, लॉ एंड ऑर्डर देना है, इन सब चीज़ों में, इन सब क्षेत्रों में पूरी तरीके से ये सरकार फेल है। तो इसको सरकार क्या कहा जाए, इसको तो सिर्फ महाठगबंधन कह सकते हैं हम लोग।